डॉक्टर साहब, हम अपने पशु को ना सबसे अच्छा प्रोटीन का सोर्स दे रहे हैं अच्छा केक्स दे रहे हैं, अच्छे खाली दे रहे हैं, लेकिन प्रोटीन की वजह से जो उसका बॉडी वेट बढ़ना चाहिए या दूध प्रोडक्शन होना चाहिए, वो नहीं हो रहा। बस इसी बात को हम डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं प्रोटीन सोर्स के बारे में। अब सभी को पता है कि प्रोटीन एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जब हम Dairy Farming की, चाहे किसी भी फ़ार्मिंग की बात करें, क्योंकि प्रोटीन से एनिमल का मसल बिल्डिंग होगी, अगर डेयरी सेक्टर है तो उसमें मिल्क प्रोडक्शन भी होगा कहीं ना कहीं, अगर हम प्रोटीन सोर्स भरपूर दे रहे हैं, राइट। अब मोस्टली जो फीडों के प्राइस है, जो भी हम दाना बना रहे हैं, राइट, जो मोस्टली फीड्स है, इनमें जो प्राइस हाई है, इट्स जस्ट बिकॉज ऑफ खलों के चक्कर में, प्रोटीन के चक्कर में, राइट। तो आप सभी के लिए मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आऊँ कि आपके एनिमल को एज इट इज़ प्रोटीन नहीं चाहिए, राइट। आपको ये नहीं लगना चाहिए कि मैंने अपनी फीड में इतना सारा खले डाल दिए, मतलब 30-35 किलो मेरी फीड में क्विंटल में खले हैं तो मैं निश्चिंत हो जाऊं कि हमने प्रॉपरली अपना न्यूट्रिशन बैलेंस कर लिया। बात यह है कि हमारे पशु को एज इट इज़ प्रोटीन ही चाहिए, हमारे पशु को चाहिए अमाइनो एसिड्स। आई नो थोड़ा सा टेक्निकल है, लेकिन आजकल ये समझना आप सभी के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। जो प्रोटीन बनता है वो एक छोटे छोटे अमाइनो एसिड्स, जैसे एक चेन बनती है ना, एक माला बनेगी तो छोटे छोटे जो मतलब मीट होंगे ना, वो होते हैं अमाइनो एसिड्स, और सभी अमाइनो एसिड जुड़ के एक प्रोटीन बनती है, राइट। अब दिक्कत की बात क्या आती है कि अगर एक भी अमाइनो एसिड कम होगा तो वो प्रोटीन हम पूरे एक कंप्लीट प्रोटीन नहीं कह सकते, राइट। तो हमने काम करना है अमाइनो एसिड्स लेवल पर। अगर हम एक्सेस फीड दी जाए, अब मैं आपको एक उदाहरण के तौर पे बात करता हूँ कि मोस्टली अब क्या हो रहा है कि जो सबसे सक्षम मानी जा रही है प्रोटीन सोर्स के लिए खल है वो है सोयाबीन की खल। अब लोग सोयाबीन की खल प्रॉपरली डाल रहे हैं तो लेकिन उनको फिर भी डिजायर्ड रिजल्ट्स नहीं मिल रहे, क्योंकि उसमें जो एक इंपॉर्टेंट अमाइनो एसिड है मिथ्योनिन, वो नहीं होता, मतलब कम मात्रा में होता है। अब ये मिथ्योनिन अगर कम मात्रा में होगा तो जो एक प्रोटीन सोर्स का कंप्लीट होना, एक माला का कंप्लीट होना, वो कंप्लीट होगी नहीं, मतलब एक कमी रह गई। अगर हम बात करें मक्के की, मक्के में एक लाइसिन नाम का अमाइनो एसिड कम होता है, तो वो भी एक कंप्लीट सोर्स प्रोटीन का नहीं हुआ, मतलब एज अ प्रोटीन पूरी नहीं हो पाएगी अगर हम मक्के अकेला डालेंगे। तो इसी तरह है कि हमारे जो बॉडी में कुछ लिमिटिंग अमाइनो एसिड्स हैं, जैसे मिथ्योनिन हो गया, लाइसिन हो गया डेयरी के सेक्टर में, जो एनिमल खुद नहीं बना सकता, हमें बाहर से सप्लीमेंट करना पड़ता है। अब बाहर से सप्लीमेंट करेंगे तो इनको भी हमें इनकैप्सुलेट करके, मतलब इनको एज अ बाईपास करके रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर पशु को खिलाएंगे तो वो सीधा जाके र्यूमन में जाके वो फर्मेंट हो जाएगा, ये जाके ड्यूडेनम में, जेजुनम में जाके इनकी एब्जॉर्प्शन हो, और जो हमें प्रोटीन का एब्जॉर्प्शन चाहिए, जो उसका फ़ायदा चाहिए, वो प्रॉपरली वहाँ जाके होगा, राइट। अब मोस्टली जितने भी हमारी खलें आ रही है ना, ये मोस्टली सभी ही मिथ्योनिन और लाइसिन में इनकी कमी होती है, इसलिए मिथ्योनिन और लाइसिन एक लिमिटिंग अमाइनो एसिड्स है if you talk about dairy sector right तो इनको हमें सप्लीमेंट करना पड़ेगा ऊपर से, अगर हम कोई भी खले दे रहे हैं राइट जैसे कभी किसी न्यूट्रिशनिस्ट ने अपनी फॉर्मुलेशन करवाई तो वो आपकी फॉर्मुलेशन ऐसे करेगा कि आपको सप्लीमेंट ना करना पड़े राइट लेकिन फिर भी अगर आपका मिथनिन और लाइसिन लेवल मतलब बैलेंस आउट नहीं हो रहे तो हमें सप्लीमेंट करना पड़ेगा। इसलिए कई बार ना डेयरी में बड़ी दिक्कतें आती है कि एनिमल दूध दे रहा है लेकिन उसका बॉडी स्कोर कम हो रहा है राइट कोई ना कोई दिक्कतें या मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स आते रहते हैं, ये कुछ ना कुछ कमियाँ होती हैं कुछ छोटे छोटे अमाइनो एसिड्स लेवल की। आज ये बातें करना, डिस्कस करना इंपॉर्टेंट है क्योंकि डेयरी फार्मर इतने आजकल सक्षम हो गए हैं कि उनको ये सब बातें समझ भी आती हैं और वो प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट भी करते हैं अपने फॉर्मुलेशन में। मैं आपको सिंपल से बता दूँ मेथियोनिन और लाइसिन का। मेथियोनिन और लाइसिन हमेशा ही one is to three ratio में पड़ेंगे, राइट। अगर लेटा से हमने मेथियोनिन एक ग्राम डाला है, लाइसिन हमारा तीन ग्राम जाएगा, मतलब इसकी रेशो इतनी ही रहती है। तो अगर मैं बात करूं खास करके मेथियोनिन और लाइसिन करते क्या है डेयरी में, क्योंकि इनकी इंपॉर्टेंस क्यों है, लिमिटिंग है, तो हमें सप्लीमेंट करने से क्या फ़ायदा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि मेथियोनिन अगर हम सप्लीमेंट करेंगे तो हमारा दूध का उत्पादन बढ़ेगा और फैट का भी उत्पादन बढ़ेगा, मतलब इसमें दूध का उत्पादन बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और अगर हम लाइसिन को सप्लीमेंट करें अपनी डाइट में, अपने एनिमल्स की डाइट में, तो फैट का इजाफा होगा दूध। आप ये ग्राफ भी दे सकते हो कि अगर हमने सप्लीमेंट किया मेथियोनिन और लाइसिन, इनमें दूध में प्रोडक्शन भी बढ़ा और दूध में फैट कंटेंट भी बढ़ा। तो as a amino acid profile अगर हम इसको सप्लीमेंट करें तो एनिमल की हेल्थ में भी इजाफा होगा, एनिमल के मसल गेन में भी इजाफा होगा, उसके दूध के कंटेंट में फ़ायदा होगा, दूध के फैट कंटेंट में भी फ़ायदा होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि आप ये मत समझना कि मेथियोनिन और लाइसिन बड़े महंगे महंगे मिलेंगे, ये बड़े बड़े फार्म्स वाले या महंगे महंगे फार्म्स वाले ही हमेशा ये मतलब इसको परचेज करके यूज़ कर सकते हैं। These are very cheap in their pricing, so आप सभी को बड़े सस्ते आराम तरीके से आपको मिल सकता है ये मेथियोनिन और लाइसिन। तो अगर आपके पशु की कभी कमी लगे किसी चीज़ों की, राइट, तो किसी न्यूट्रिशनिस्ट की हेल्प से, सलाह से आप मेथियोनिन और लाइसिन का लेवल अपनी फीड formulation में ज़रूर बैलेंस आउट करवा दो, ताकि अब हमारे एनिमल को जो protein है, राइट, protein का जो फ़ायदा होना चाहिए वो कम्प्लीटली हो। आपको एग्जांपल देता हूँ जिससे आप इजीली आप रिलेट कर पाओगे। जैसे नॉर्मली आप जिम जाते हैं तो जो जिम जाते हैं वो नॉर्मली वे Protein वगैरह यूज़ करते हैं। तो वे Protein का कभी आप लेबलिंग चेक करना हो, उसमें हर एक अमाइनो एसिड्स की लेबलिंग प्रॉपर होती है, कितना कितना अमाइनो एसिड डाला हुआ होता है। उसमें ये नहीं होता कि ये Protein का डब्बा है, Protein आप एक स्कूप दो स्कूप ले लो, नहीं, उसमें प्रॉपरली मेंशन होता है कि हर एक अमाइनो एसिड्स का कितना लेवल है, एक स्कूप में कितना अमाइनो एसिड आएगा। क्योंकि ह्यूमंस में इतना एडवांस्ड आ गया है कि हमने अमाइनो एसिड प्रोफाइल पूरी करनी है ताकि अगर हमें बॉडी की Protein की नीड्स पूरी करनी है, राइट, तो हमें डेयरी सेक्टर में भी ये करना पड़ेगा अगर हमने प्रॉपरली इनकी Protein की रिक्वायरमेंट पूरी करनी है और ओवरऑल बेनिफिट लेना है हमारे ऑयल केक्स का और ओवरऑल nutrition का, राइट। तो ऐसी ही साइंटिफिक इन्फॉर्मेशन लेने के लिए do reach out my channel, that is doctor Charandeep, और मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। टिल then, नमस्कार।